नमस्कार, कैसे हैं भैया आप सभी लोग? सुनील जामकर कैसे हैं? तो बेटे आज की क्लास हम आपको modern history पर पढ़ाने वाले हैं। modern history पर पढ़ाने वाले हैं, तो आप लोग जल्दी जल्दी से लाइव आएं और फिर क्लास को स्टार्ट किया जाए। जैसा कि हमारे साथ जो बच्चे आए हैं उन सभी को नमस्कार, गुड इवनिंग। और आज की क्लास में हम आपको आ, LORD LYTTON से लेकर लॉर्ड रिपन के बारे में बताने वाले हैं। आप जानते हैं पिछली क्लास में हमने जब आपको एक एमसीक्यू कराया था, तो एमसीक्यू के आगे आज की क्लास में हम आपको एमसीक्यू नहीं कराएंगे। आज की क्लास में हम आपको डिटेल में पढ़ाने वाले हैं। जैसा कि हमने इस क्लास को परसों पढ़ाना था, लेकिन बेटे इसको हमने आज पढ़ाए हैं। Ankaj Sharma good evening, Ram Kumar बेटे गुड इवनिंग, सुनील जमकर, नाम बड़ा जमकर है आपका, नमस्कार, प्रणाम। तो इस तरह से बेटे आज की क्लास में हम आपको डिटेल में पढ़ाएंगे, फिर और किसी क्लास में एमसीक्यू पढ़ाएंगे। और आप जानते हैं कि पिछली क्लास में हमने जो डिटेल में पढ़ाए थे वह आपको कहाँ तक छोड़ा था, LORD NORTHBROOK तक बताए थे। वैभव सिंह भी आ गए, नमस्कार वैभव सिंह। तो कैसे हैं आप सभी लोग? रामकुमार नॉर्थब्रुक से सर, अच्छा नॉर्थब्रुक बताना था, चलिए ठीक है, तो नॉर्थब्रुक से ही बताएंगे आज। नॉर्थब्रुक के बारे में ज्यादा नहीं है। दीपक कुमार भी आ गए, हमारे साथ जुड़ गए हैं। गुड इवनिंग भाई दीपक। तो ये क्लास आज आपको नॉर्थब्रुक से, नॉर्थब्रुक और इसके बाद LORD LYTTON और देन लॉर्ड रिपन, और बेटे ये तीनों गवर्नर जनरल बड़े इंपॉर्टेंट हैं आधुनिक भारत के इतिहास में। वैसे से वैसे तो सबसे बड़ा योगदान रिपन का है, और रिपन ने आप जानते हैं भारतीयों के लिए तमाम काम किए थे। वह ऐसा वाइसराय था जो भारतीयों के वेलफेयर का काम किया था। सतीश खरे भी आ गए हैं, हमसे जुड़ गए हैं। गुड इवनिंग सतीश खरे बेटे। तो चलिए आप सभी जुड़ जाइए फटाफट और थोड़ा शेयर कर दीजिए, लाइव लाइक कर दीजिए। तो जैसा कि आप कर भी रहे हैं, कहने की आवश्यकता नहीं है।
तो चलें फिर थोड़ा सा है LORD NORTHBROOK के बारे में, ज़्यादा कुछ नहीं है LORD NORTHBROOK के बारे में। वैसे आप जानते हैं LORD LYTTON का ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। LORD NORTHBROOK 1772 से आया था और बेटे 1776 ईस्वी, सॉरी 1872 से आया था, 1876 तक था। तो राजीव कुमार हमारे साथ जुड़ गए हैं, नमस्ते बेटे। तो चलिए हम डिले नहीं करेंगे और सारे हमारे साथ बच्चे जो जुड़ने वाले थे वो जुड़ चुके हैं। और आज की क्लास में हम आपको बताने वाले हैं ये तीन गवर्नर जनरल तो होना है आज की डेट में। LORD NORTHBROOK एक तो ये बताएँगे 1872 से 1876 तक था बेटे। ये लॉर्ड क्यों लगाते हैं ये आप सभी जानते हैं। जितने भी गवर्नर जनरल वाइसरॉय इंडिया आए हैं उनके नाम से पहले लॉर्ड क्यों लगता है यह आप सभी जानते हैं। कारण यह है कि यह सभी हाउस ऑफ लॉर्ड के मेंबर के इक्वल थे। जैसे जो भी व्यक्ति हाउस ऑफ लॉर्ड इंग्लैंड में चुना जाता है या अपॉइंट किया जाता है उसके नाम से पहले लॉर्ड लग जाता है। फीमेल होगी तो लेडी लग जाएगा। तो इसलिए जितने भी गवर्नर जनरल वाइसरॉय इंडिया आते थे उनके नाम से पहले लॉर्ड लगता था। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको हाउस ऑफ लॉर्ड में अपॉइंट किया जाए तो नाम से पहले लॉर्ड लग जाएगा कि लॉर्ड सभा के मेंबर हैं। लेकिन कॉमन्स सभा में अपॉइंट होने पर लॉर्ड शब्द नहीं लगता है बेटे। जैसे इंडिया में अगर आप विधायक बन जाएँ तो कहते हैं देखो भाई एमएलए जा रहे हैं, विधायक जी जा रहे हैं। पार्लियामेंट में चुन लिया जाए तो कहेंगे देखो सांसद जा रहे हैं। ऐसे ब्रिटिश पार्लियामेंट में अपर हाउस में हाउस ऑफ लॉर्ड का मेंबर बन जाए तो लॉर्ड लग जाता था। दो इंडियन हाउस ऑफ लॉर्ड में अपॉइंट हो चुके हैं बेटे, आप शायद जानते हैं दो इंडियंस हैं जिनको हाउस ऑफ लॉर्ड्स में अपॉइंट किया जा चुका है, लॉर्ड मेघनाद, लॉर्ड स्वराज पॉल। लेकिन फर्स्ट इंडियन जो हाउस ऑफ कॉमन्स में चुने गए थे वो दादा भाई नौरोजी थे। तो LORD NORTHBROOK के बारे में हम थोड़ा सा बताएँगे। और बेटे दूसरा हम आपको बताने वाले हैं LORD LYTTON के बारे में। Modern history में LORD LYTTON बड़ा फेमस था क्योंकि इसके शासनकाल में कई ऐसे कानून आए हैं जो इंडियन के अगेंस्ट था बेटे। और तीसरा हम आपको बताने वाले हैं लॉर्ड रिपन के बारे में 1880 से लेकर 1883 तक लॉर्ड रिपन के बारे में भी बताने वाले हैं। तो आज की क्लास में तीनों वाइसराय के कार्यकाल में क्या-क्या घटनाएँ हुई थी वह हम आपको बताने वाले हैं। तो बड़े याद रखिएगा, LORD NORTHBROOK पर पहले चर्चा कर लेते हैं। LORD NORTHBROOK के शासनकाल में एक तो आर्य समाज का गठन किया गया था। आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती ने किया था। आर्य समाज एक ऐसी संस्था है जिसमें वैदिक कल्चर, वैदिक शिक्षा, इन दोनों पर ज्यादा फोकस किया गया है। आप जानते हैं आर्य समाज के संस्थापक स्वामी दयानंद सरस्वती का वास्तविक नाम मूल शंकर था। कई बार यह पूछा जा चुका है। दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना बंबई में किया था। और आपको बताते हैं, आर्य समाज के संस्थापक दयानंद सरस्वती के गुरुजी का नाम स्वामी बिरजानंद था बेटे। और स्वामी बिरजानंद ने, ये स्वामी विरजानंद से बहुत प्रभावित थे। तो LORD NORTHBROOK के शासनकाल में बेहद इंपॉर्टेंट यह पॉइंट था समाज सुधार का। तो यहां पर अगर आप देखें तो 1875 में आर्य समाज की स्थापना, यह संस्था बेटे बॉम्बे में बनी थी और इसके संस्थापक दयानंद सरस्वती थे। स्वामी दयानंद सरस्वती प्रसिद्ध आर्य समाजी थे बेटे। इनका वास्तविक नाम अगर पूछा जाए तो मूल शंकर, यह इनका रियल नेम था। कई दफा पूछा जा चुका है, मूल शंकर यह इनका वास्तविक नाम था। दूसरी बात आप ध्यान रखिएगा, इन्होंने कहा वेदों की तरफ लौटें, गो बैक टू वेदास, यह इनका प्रसिद्ध नारा था। वेदों की ओर लौटें। इन्होंने कहा कि हमारे वेदों में जो चीजें हैं दुनिया के किसी भी ग्रंथ में नहीं है, इसलिए कहा गो बैक टू वेदास। बेटा इन्होंने दयानंद सरस्वती ने किताब लिखा है सत्यार्थ प्रकाश। सत्यार्थ प्रकाश यह इनकी किताब है, बुक का नाम है, दयानंद सरस्वती ने लिखा है। और एक बात आपको बताते हैं, इन्होंने आर्यों के बारे में कहा कि आर्य इंडिया में तिब्बत से आए थे।
यह Arya came to India from Tibet से इन्होंने बताया है। तो इस तरह से आर्य समाज बड़ा ही फेमस संस्था था, इसकी स्थापना इन्होंने किया था। यहाँ इनके गुरु जी का नाम अगर पूछा जाए कि इनके गुरु का नाम बताइए, तो स्वामी बिरजानंद थे। स्वामी बिरजानंद यह इनके गुरु जी का नाम था। और इसके अलावा इन्होंने कई शब्द प्रपाउंड किया था जिसमें स्वराज, स्वदेश, स्वाभिमान, स्वभाषा। तो बेटे स्वराज शब्द अगर आपसे पूछा जाए तो सबसे पहले स्वराज शब्द दयानंद सरस्वती ने ही दिया था। बाद में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के मंच पर से 1906 में स्वराज की मांग दा, दादा भाई नौरोजी ने किया था। लेकिन वैसे स्वराज सबसे पहले स्वामी दयानंद सरस्वती ने दिया था बड़े। स्वदेश, स्वभाषा, स्वभाषा, स्वाभिमान, ये सारे शब्द दयानंद सरस्वती के हैं। तो आर्य समाज का मेन मंत्र यही था कि वैदिक कल्चर, वैदिक शिक्षा और वेदों को फैलाया जाए, प्रचार प्रसार किया जाए। चलिए यहाँ पर एक और बात बताते हैं। स्वामी दयानंद सरस्वती के देहांत के बाद आर्य समाज दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया था। तो बड़े आर्य समाज यह बाद में दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया था। एक पार्ट कहलाया डीएवी स्कूल कॉलेज, एक को कहा गया Dayanand Anglo Vedic school college, इसको लाहौर में स्टार्ट किया था लाला हंसराज। लाला हंसराज ने इसे लाहौर में स्टार्ट किया था। और आपको बताएं कि दयानंद एंग्लो वैदिक स्कूल के फर्स्ट प्रिंसिपल लाला हंसराज थे। इनके साथ लाला लाजपत राय भी थे इस समय। लेकिन फर्स्ट प्रिंसिपल अगर आपसे पूछा जाए तो बड़े लाला हंसराज को बनाया गया था। आर्य समाज का दूसरा पार्ट जो था गुरुकुल कांगड़ी बना था। गुरुकुल कांगड़ी यह हरिद्वार में बनाया गया था। गुरुकुल कांगड़ी हरिद्वार में बना था। इसको स्वामी श्रद्धानंद ने स्टार्ट किया था।
स्वामी श्रद्धानंद, इन्होंने स्टार्ट किया था। तो ध्यान रखिएगा, डीएवी स्कूल कॉलेज लाहौर में फर्स्ट प्रिंसिपल लाला हंसराज थे, लेकिन गुरुकुल कांगड़ी हंसराज हरिद्वार में स्वामी श्रद्धानंद ने स्टार्ट किया था। और आपको शायद पता होगा, स्वामी श्रद्धानंद ने एक शुद्धि आंदोलन चलाया था, जिसमें जो मुसलमान हिंदू मुसलमान बन गया था उसको शुद्ध करके फिर से हिंदू बना रहे थे। लेकिन बाद में इन्होंने क्या किया, हिंदू मुस्लिम एकता के लिए काम करना स्टार्ट किया था। दिल्ली में जामा मस्जिद के मंच पर से इन्होंने हिंदू मुस्लिम एकता की वकालत किया था। प्रारंभ में शुद्धि मूवमेंट स्टार्ट किया, जो हिंदू मुसलमान बन गया था उसको पवित्र करके फिर से हिंदू बना रहे थे। बाद में इन्होंने शुद्धि मूवमेंट छोड़ दिया और हिंदू मुस्लिम एकता की काम किया था, लेकिन इनकी हत्या हो गई थी। फैनेटिक मुस्लिम्स ने स्वामी श्रद्धानंद की हत्या कर दिया था। तो याद रखें, गुरुकुल कांगड़ी आज भी चलता है हरिद्वार में, और डीएवी स्कूल कॉलेज तो पूरे वर्ल्ड वाइड है, इंडिया में भी है बेटे। तो आर्य समाज की स्थापना नॉर्थ ब्रुक के काल में हुआ था। यह एक प्रसिद्ध समाज सुधार का क्षेत्र था। आइए आगे बताते हैं आपको। LORD NORTHBROOK में एक बात और है, एक संस्था और है जो कि बड़ी ही इंपॉर्टेंट है बेटे। LORD NORTHBROOK के शासनकाल में 1875 में थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना भी किया गया था। आपने सुना होगा थियोसोफिकल सोसाइटी, और यह एक ऐसी संस्था है जो वर्ल्ड वाइड फैली थी बेटे। इसको स्टार्ट किया था अमेरिका के न्यूयॉर्क से, और दो रशियन थे उन्होंने स्टार्ट किया था। तो देखें थियोसोफिकल सोसाइटी के बारे में, बड़ी ही फेमस संस्था थी थियोसोफिकल सोसाइटी। 1875 में थियोसोफिकल सोसाइटी, थियोसोफिकल सोसाइटी, यह संस्था अमेरिका के न्यूयॉर्क में स्टार्ट हुआ था। और अगर इसके संस्थापक पूछे जाएं तो एचपी ब्लावस्की, एचपी ब्लावस्की और एचएस ओलकॉट, बेटे ये दोनों रशिया के थे, H P Blavatsky, H S Olcott दोनों रशियन मूल के थे। अमेरिका के न्यूयॉर्क में थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना इन्होंने किया था। अगर आपसे पूछा जाए कि थियोसॉफिकल का मतलब क्या होता है, बेटे थियोसॉफिकल का मतलब होता है कि सब धर्म को एक मंच पर ले आना या सभी धर्म के आइडियोलॉजीज को एक मंच पे ले आना और लोगों में धार्मिक समन्वय स्थापित करना, bring harmony among all religions, विभिन्न धर्मों में धार्मिक समन्वय बनाना, यह इनका मेन लक्ष्य था। सब धर्मों के अच्छी अच्छी बातों को कंपाइल्ड करना और उन सभी बातों को थियोसॉफिकल सोसाइटी के मंच पर से पूरे वर्ल्ड में शेयर करना, तो यह इसका मेन मकसद था बेटे। Bring harmony, bring harmony among all religions, यह इसका मेन उद्देश्य था। विभिन्न धर्मों में, विभिन्न धर्मों के मध्य, विभिन्न धर्मों के मध्य में धार्मिक समन्वय स्थापित करना, मेन लक्ष्य इसका बेटा यही था। वैसे थियोसॉफिकल सोसाइटी अमेरिका के न्यूयॉर्क में बना था, लेकिन H P Blavatsky, H S Olcott, H P Blavatsky, H S Olcott, ये दोनों 1879 में भारत में आए। भारत में मद्रास के अडियार में थियोसॉफिकल सोसाइटी की एक संस्था बनाई, एक ब्रांच बनाई, एक शाखा बनाई। बाद में 1882 में एनी बेसेंट आयरिश लेडी थी, वह आयरलैंड से इंडिया आई और 1883 में एनी बेसेंट इंडिया में मद्रास के अडियार में थियोसॉफिकल सोसाइटी की सदस्य बन गई थी। एनी बेसेंट के अंडर में थियोसॉफिकल सोसाइटी ने इंडिया में खूब प्रोग्रेस किया था। कहीं-कहीं लोग ऐसा भी मानने लगे थे कि थियोसॉफिकल सोसाइटी के संस्थापक एनी बेसेंट थी। ना बेटे, थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना H P Blavatsky, H S Olcott ने अमेरिका के न्यूयॉर्क में किया था। वे दोनों इंडिया में आ गए और इंडिया में 1879 में एक ब्रांच मद्रास के अडियार में स्टार्ट किया। एनी बेसेंट आयरिश लेडी 82 में इंडिया में आई, 1882 में।
और इसकी सदस्य 1883 में बनी। एनी बेसेंट के अंडर में थियोसोफिकल सोसाइटी का भारतीयकरण हुआ था, ये कह सकते हैं। तो दोनों ही 1879 में अडियार में, अडियार तो आप जानते हैं मद्रास में, तो यहां पर एक शाखा बनाई थी अडियार मद्रास में। यही दोनों एचपी ब्लावस्की, एच एस ओलकॉट ने एक शाखा यहां पर बनाई। और बेटे 1882-83 में एनी बेसेंट भारत आई। एनी बेसेंट आयरिश लेडी थी। इन्होंने साउथ आयरलैंड में होम रूल लीग आंदोलन भी चलवाया था। तो Annie Besant became its member. तो एनी बेसेंट इसकी सदस्य बन गई थी। एनी बेसेंट थियोसोफिकल सोसाइटी की सदस्य 83 में बन गई, इसलिए इनका नाम थियोसोफिकल सोसाइटी से जोड़ा जाता है। लेकिन एनी बेसेंट इंडिया के फ्रीडम स्ट्रगल में बहुत बड़ा रोल प्ले किया था। आगे हम आपको इनके बारे में और बताएंगे। वैसे एनी बेसेंट साउथ आयरलैंड में होम रूल लीग में भी भाग लिया था। और आप जानते हैं साउथ आयरलैंड 1921 में इंग्लैंड से फ्री हो गया था। तो बेटे ये दो संस्थाएं, आर्य समाज और थियोसोफिकल सोसाइटी, एक और संस्था सर सैयद अहमद खान ने स्टार्ट किया था, बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो। 1875 में नॉर्थ लॉर्ड ब्रुक के समय में या LORD NORTHBROOK के समय में 1875 में M A O Mohammedan Anglo Oriental College की स्थापना अलीगढ़ में किया था बेटे। मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज जो कि अलीगढ़ मुस्लिम आंदोलन से जोड़ दिया गया था। वैसे आप जानते हैं सर सैयद अहमद खान 1917 में पैदा हुए थे और सॉरी 1817 में बेटे सर सैयद अहमद खान 1817 में पैदा हुए थे। 1857 की क्रांति में सर सैयद अहमद खान अंग्रेजों के प्रति लॉयल थे। सर सैयद अहमद खान थोड़ा सा फंडामेंटलिस्ट तो थे, लेकिन मुस्लिम्स में साइंटिफिक शिक्षा के ये बहुत बड़े प्रमोटर थे बेटे। और वैसे तो मुसलमानों के हित में आगे आने वाले ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने मुसलमानों से कहा कि साइंटिफिक शिक्षा गेन करो, वेस्टर्न शिक्षा गेन करो, फंडामेंटलिस्ट एजुकेशन लेने के बजाय western culture, sorry western education की तरफ फोकस करें। इसी के लिए इन्होंने मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना 1875 में किया था, जो आगे चलकर 1920 में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के नाम से फेमस हो गई बेटे। वैसे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी में सर सैयद अहमद खान ने क्लर्क के रूप में जॉब ज्वाइन किया था, बाद में काफी उच्च पोस्ट पर भी पहुँच गए थे। 1879 में ब्रिटिश कंपनी से इस्तीफा भी दे दिया था। सो बेटे आप सभी को समझ में आ रहा है हमारे साथ कौन-कौन से बच्चे जुड़े हैं, तो थोड़ा आपसे इंटरेक्ट कर लेते हैं। चंदन कुमार प्रणाम बेटे। Rajiv Kumar servant of India society किसने चलाया था बेटे? सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी 1784 में विलियम जॉन्स ने स्टार्ट किया था। उमाशंकर गुड इवनिंग बेटे। राम कुमार सभी लोग वीडियो को शेयर करो, थैंक यू बेटे, थैंक यू सर, आप बहुत अच्छा और डीप में पढ़ाई पढ़ाते हैं, थैंक यू बेटे, थैंक यू, पढ़ाते हैं, पढ़ाते भी रहेंगे बेटे ऐसे। सचिन कुमार सर आज तक मैंने आपसे अच्छा History का टीचर नहीं देखा और आपका पढ़ाया हुआ मेरा सब कुछ समझ में आता है, thank you sir, thank you बेटे, थैंक यू, बहुत बढ़िया। राजीव कुमार कह रहे हैं सर सती और जौहर में क्या डिफरेंस है बेटे? सती पति के डेथ के बाद पत्नी को जिंदा पति के चिता पर बैठाकर जला दिया जाता था और जौहर प्रथा में पति के पति के मरने के बाद पत्नी पब्लिक के सामने जलती चिता पर स्वयं को आत्मसात करके जला लेती थी। यानी जौहर प्रथा में सती प्रथा में एक बहुत बड़ा अंतर है। पति की चिता पर बैठा करके पत्नी को जला देना सती कहलाता है और जलती हुई अग्नि कुंड में कूद कर आत्मदाह कर लेना वह जौहर कहलाता है। समझ गए होंगे। ऐसा तब होता था बेटे जौहर प्रथा जब मुस्लिम्स किसी राजपूत किंगडम पर हमला करते थे, तो ऐसी कंडीशंस में जब महिलाओं के पास खबर आती थी कि अब तुम्हारे पति लोग हार जाएँगे, अब तुम्हारे पति लोगों के बचने के कोई चांस नहीं है और बुरी तरह से हारने वाले हैं, ऐसी कंडीशन में महिलाएँ जलती हुई अग्निकुंड में आत्मसात कर देती थी, स्वयं को जला देती थी बेटे। अच्छा एक चीज और है, जौहर प्रथा के बाद आप जानते हैं आ, उस क्षेत्र के जो युवा लोग होते हैं, सुबह सुबह जहाँ जौहर हुई महिला अपने आप को आत्मसात किया था, वहाँ की राख को अपने सिर पर लगाते थे, जिसको साका कहते थे, एस ए के ए, और बड़े गर्व के साथ सीना तान कर अर्ली मॉर्निंग राख को अपने माथे पर लगाकर वे सीना चौड़ा कर करके चलते थे, यानी एक महिला का सम्मान करते थे। तो जौहर आप समझ गए होंगे।
या फिर से बताएं, <clears throat> जैसे अलाउद्दीन खिलजी के बारे में आपने सुना होगा। अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ पर आक्रमण किया था और चित्तौड़ के राणा रतन सेन वे किले के बाहर लड़ाई स्टार्ट कर दिए और बेटे राणा रतन सेन उनके साथी सैनिक हारने वाले थे। यह खबर किले के अंदर पहुंचाई गई और बताया गया कि अब राणा रतन सेन अलाउद्दीन खिलजी के हाथों हार जाएंगे। तो पद्मावती यानी पद्मिनी ने राजपूत महिलाओं के साथ जलती हुई अग्निकुंड में स्वयं को आत्मदाह कर लिया। ऐसी कंडीशन में मान जाइए कभी-कभी पति लोग बच भी जाते थे, लेकिन ऐसे पति राजपूतों से पीठ दिख, राजपूत पति अगर राज, दुश्मन से पीठ दिखाकर भाग आए तो वह भी महिलाओं के लिए अपमान की बात थी। तो I think आपको समझ में आ गया होगा। चलिए फिर आगे बढ़ें। तमगा, तमगा नामक टैक्स ये बड़े व्यापारियों से लिया जाता था। बाबर ने तमगा नामक टैक्स लेना बंद कर दिया था, मुस्लिम मर्चेंट से लिया जाता था। तो चलिए आगे की तरफ हम बढ़ते हैं। तो बेटे एक संस्था जो अभी आपको हमने बताया है वह भी हम आपको फिर से बता देते हैं। 1875 में Mohammedan Anglo Oriental College MAO की स्थापना अलीगढ़ में सर सैयद अहमद खान ने कहा किया था। सर सैयद अहमद खान ऐसे मुस्लिम नेता थे जो कि मुसलमानों में वैज्ञानिक शिक्षा की वकालत किए थे और मुसलमानों को कहा कि ठीक है फंडामेंटल एजुकेशन लो, लेकिन वैज्ञानिक शिक्षा लेकर के अपनी नॉलेज को इंप्रूव करो बेटे। तो यहां पर आप देखें 1875 में इस वर्ष मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना अलीगढ़ में सर सैयद अहमद खान ने किया था। तो बड़े बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सर सैयद अहमद खान हला वैसे 1817 से अठारह तक रहे, लेकिन इन्होंने मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल यह कॉलेज स्थापित करके यह सिद्ध कर दिया कि मुसलमानों में साइंटिफिक शिक्षा जरूरी है। इसका उद्देश्य अगर पूछा जाए, एम साइंटिफिक एजुकेशन, among Muslims, मुसलमानों में, मुसलमानों में वैज्ञानिक शिक्षा ये चाहते थे सर सैयद अहमद खान। वैसे तो इन्होंने कंपनी में क्लर्क के जॉब पर ज्वाइन किया था, उच्च पोस्ट पर अपॉइंट हुए थे, माने लोकल कोर्ट में एक जज की हैसियत से भी काम किया था, यहाँ तक कि मुंशी के पोस्ट पर भी गए थे, उसके बाद आगे जज के पोस्ट पर गए थे। 1879 में, 1879 में यह कंपनी की जॉब से रिटायर्ड हो गए थे और देन इसके बाद इन्होंने इस पर ज़्यादा फोकस किया और बाद में बेटा यही Mohammedan Anglo Oriental College Aligarh Muslim University के नाम से फेमस हुआ। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी आज भी है, आप सभी जानते हैं। 1920 में यह एएमयू के नाम से फेमस हुआ। तो मुसलमानों के मसीहा, उस समय मुसलमानों के उद्धारक कह सकते हैं। इन्होंने फंडामेंटल एजुकेशन की वकालत नहीं की बेटे, बल्कि वेस्टर्न शिक्षा पर फोकस किया, साइंटिफिक शिक्षा पर जोर दिया। तो सर सैयद अहमद खान का योगदान था। मुसलमानों में पॉलिटिकल जागरूकता भी लाई थी। एक बात यहाँ हम आपको और बताना चाहते हैं कि 1857 की क्रांति में सर सैयद अहमद खान ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का सपोर्ट किया था। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का सपोर्ट किया था। वैसे सर सैयद अहमद खान 1857 में बिजनौर में थे, वहाँ पर राइट्स हो गया था। जो मुसलमान अंग्रेजों का साथ दे रहे थे उन पर लोगों ने अत्याचार भी किया था, उनको मारा भी था। यह भी अपने परिवार के साथ बड़े मुश्किल से वहाँ बच पाए थे। तो इस तरह से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में sir Syed Ahmad Khan British East India Company के प्रति लॉयल थे, ये ध्यान रखें। तो LORD NORTHBROOK के बाद हम आपको नेक्स्ट बताना चाहते हैं LORD LYTTON के बारे में। LORD LYTTON 1876 से 1880 तक ये वाइसरॉय बनकर आया। तो यहाँ पर अब आपको हम बताने वाले हैं LORD LYTTON के बारे में। तो चलिए हम आपको LORD LYTTON के बारे में चर्चा करते हैं। याद रखें, LORD LYTTON 1876 में वाइसरॉय बनकर आया तो इस समय इंडिया में एक भयंकर अकाल पड़ा था। लाखों लोग काल के गाल में समा गए थे। 10 लाख लोग इससे प्रभावित हुए थे। लेकिन उस समय LORD LYTTON ने इस अकाल की तरफ ध्यान नहीं दिया।
1860 1876 में LORD LYTTON ने एक एक्ट पारित किया था, इंडियन टाइटल्स एक्ट। इस एक्ट के द्वारा विक्टोरिया को भारत की महारानी की टाइटल दिया गया था, यानी केसरे हिंद दिया गया था, यानी इम्प्रेस ऑफ इंडिया की टाइटल घोषित दिया गया था। बाकी सभी टाइटल पर प्रतिबंध लगा दिया, मतलब कोई और टाइटल नहीं ले सकता था, सबकी टाइटल छिन गया। इंडियन टाइटल एक्ट 1876 LORD LYTTON ने पास किया था बेटे। तो आइए हम आपको बताते हैं इस एक्ट में 1876 इंडियन टाइटल एक्ट, भारतीय पदवी कानून, इस कानून के द्वारा विक्टोरिया इस समय इंग्लैंड की महारानी थी, इनको कैसरे हिंद कहा गया, या यूँ कह सकते हैं कि इम्प्रेस ऑफ इंडिया, यानी भारत की साम्राज्ञी, भारत की साम्राज्ञी इस उपाधि से नवाजा गया। बाकी सभी की उपाधियाँ छिन गई बेटे। केसरे हिंद की टाइटल विक्टोरिया को मिल गया इस टाइटल एक्ट के द्वारा। अब इंडिया में कोई और किसी उपाधि को नहीं ले सकता था। तो बेटे बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सभी उपाधियाँ महारानी विक्टोरिया के पास चली गईं, अब कोई भी ऐसी उपाधि धारण नहीं कर सकता था। चलिए आगे एक पॉइंट और ले चलते हैं और LORD LYTTON के शासनकाल में बताते हैं कि भयंकर अकाल से निपटने के लिए कौन से कानून, कौन सा कमीशन बनाया गया था। यही विक्टोरिया टाइटल लेने इंडिया में आई थी। विक्टोरिया के सम्मान में पहला दिल्ली दरबार भी हुआ था। तो ये सारी बातें हम आपको बताने वाले हैं बड़े। क्वीन विक्टोरिया के सम्मान में फर्स्ट जनवरी 1877 को एक भव्य दरबार का आयोजन किया गया था, जिसमें विक्टोरिया को केसरे हिंद की उपाधि दिया गया था। तो आइए बेटे आगे की तरफ चलते हैं। लेकिन 1876 से 78 ग्रेट फेमाइन, महान अकाल, यह महान अकाल का समय था। एक भयंकर अकाल पड़ा था, भयानक अकाल। इस अकाल में मद्रास, बॉम्बे, मैसूर, हैदराबाद, मिडिल इंडिया, मध्यकालीन मध्य भारत, इतना क्षेत्र भयंकर प्रभावित था। Madras presidency, Bombay presidency, Mysore, Hyderabad, middle India, Madhya Bharat, ये क्षेत्र सबसे अधिक प्रभावित थे बेटे। दस लाख लोग यानी टेन मिलियन पीपल इससे अफेक्टेड थे। तो यह भयानक अकाल था, यानी अब तक जितने भी अकाल आए थे उसमें सबसे भयंकर अकाल यही था। लेकिन इस तरफ ब्रिटिश गवर्नमेंट ने ध्यान नहीं दिया। LORD LYTTON ने बेटे इस अकाल की तरफ ध्यान नहीं दिया, बल्कि LORD LYTTON विक्टोरिया के सम्मान में एक जनवरी 1877 को दिल्ली दरबार का आयोजन किया, जिस पर करोड़ों रुपया बहा दिया था, लेकिन अकाल की तरफ ध्यान नहीं दिया। इसलिए LORD LYTTON की और महारानी विक्टोरिया की बड़ी जमकर आलोचना हुआ था। फर्स्ट जनवरी 1877 को फर्स्ट दिल्ली दरबार में इंडिया के प्रिंसली स्टेट्स खूब गिफ्ट दिए थे महारानी विक्टोरिया को। महारानी विक्टोरिया इंडिया में क्या करने आई थी? केसरी हिंद की टाइटल लेने आई थी, भारत की साम्राज्ञी की उपाधि लेने आई थी। उस पर करोड़ों रुपया बहाया गया, अकाल की तरफ ध्यान नहीं दिया, इसकी जम के आलोचना होने लगी। न्यूज़पेपर में भी प्रकाशित किया गया, इसलिए LORD LYTTON ने आगे न्यूज़पेपर पर भी बैन लगा दिया था। आपको बताएँगे, इसकी न्यूज़पेपर्स में खूब क्रिटिसाइज होने लगी, और यही नहीं, इंडिया में ही नहीं, वर्ल्ड वाइड इसकी बड़ी क्रिटिसाइज होने लगी। तब जाकर इसने एक अकाल आयोग का गठन किया था। तो बड़े इस साल यानी फर्स्ट जनवरी 1877 को फर्स्ट दिल्ली दरबार, प्रथम दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था। पहला दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था किसके सम्मान में? विक्टोरिया के सम्मान में। करोड़ों रुपया बहा दिया और क्या करने आई थी? केसरे हिंद की उपाधि लेने आई थी।
जिस पर यह करोड़ों रुपया बहाया गया था मात्र केसरे हिंद की उपाधि लेने के लिए। यहाँ पर विक्टोरिया को खूब सारे गिफ्ट भी दिए थे प्रिंसली स्टेट्स। और बेटे आपको पता होगा महाराजा दुलीप सिंह, महाराजा रणजीत सिंह के पुत्र महाराजा दुलीप सिंह ने विक्टोरिया को कोहिनूर हीरा इसी समय गिफ्ट में दिया था। कोहिनूर डायमंड, इसी समय कोहिनूर हीरा विक्टोरिया को गिफ्ट में मिला था बड़े। कहा यह जाता है कि विक्टोरिया ने दबाव डाला कि गिफ्ट में दे दो अन्यथा इसको छिनवा लिया जाएगा। दुलीप सिंह ने विक्टोरिया को हीरा इसी समय गिफ्ट में दिया था। तब से ये कोहिनूर इंग्लैंड में है। कहा जाता है कि आधा क्वीन के मुकुट मुकुट में जड़ा है और आधा म्यूजियम में रखा गया है। कोहिनूर डायमंड के बारे में आप सुना होगा कि नरेंद्र मोदी ने इसको भारत में ले आने का प्रयास किया, लेकिन ब्रिटिश गवर्नमेंट ने देने से अब मना कर दिया है। जब इंडिया ने प्रयास किया इसको इंडिया में ले आने के लिए इंग्लैंड की गवर्नमेंट से, तो पाकिस्तान ने कहा इसमें हमारा भी शेयर है, ईरान ने कहा इसमें हमारा भी शेयर है। अब यह कोहिनूर डायमंड इंडिया नहीं आएगा। कोहिनूर डायमंड के बारे में आप पहले पढ़ा होगा, यह कोहिनूर एक ही है पूरे वर्ल्ड में। दक्षिण में गोलकुंडा के कोलार माइन से निकला था, शायद आप जानते हो, गोलकुंडा से मिला था। और बाद में अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति मलिक काफूर इसको लूट लाया था। और देन इसके बाद यह हुमायूं के पास आया। हुमायूं ने ग्वालियर के किंग पर अटैक किया था, ग्वालियर के किंग की रक्षा किया था, और फिर उसके बाद ग्वालियर के राजा ने इस कोहिनूर को हुमायूं को दे दिया। हुमायूं ने कोहिनूर अपने पिता बाबर को गिफ्ट में दे दिया। और फिर उसके बाद हुमायूं ईरान चला गया था, पंद्रह साल दिल्ली से निष्कासन का जीवन बिताया। कोहिनूर एक बार फिर मीर जुमला के पास आया। मीर जुमला ने इसको शाहजहां को गिफ्ट में दे दिया। शाहजहां ने इस कोहिनूर हीरे को तख्ते ताउस में जड़वा दिया। सत्रह सौ उनतालीस में तख्ते ताउस तख्ते ताउस या पीकॉक थ्रोन ईरान के नादिर शाह लुटेरा लूट ले गया था। तख्ते ताउस को तोड़कर नादिर शाह ने कोहिनूर हीरा निकाल लिया था और देन इसके बाद कोहिनूर हीरा जमन शाह के पास आया। जमन शाह 1831 में पंजाब पर हमला किया था, वापस लौटते वक्त उसकी कुछ तोपें सिंधु नदी में गिर पड़ी थी। उन तोपों को महाराजा रणजीत सिंह ने निकलवाकर वापस ईरान भिजवा दिया। जमन शाह इस बात से खुश हो गया और फिर कोहिनूर हीरा 1831 में जमन शाह ने महाराजा रणजीत सिंह को गिफ्ट में दे दिया। कहीं कहीं दिया है कि शाह सुजा ने गिफ्ट में दिया था बेटे, तो चलिए जो भी है थोड़ा विवादित है ये, जमन शाह ने दिया या शाह सुजा ने दिया, दोनों नाम याद रखें, जिसके अकॉर्डिंग टू आंसर आए वैसे आप लगाइएगा बेटे। इसके बाद 1831 में रणजीत सिंह के पास दोबारा आ गया, लेकिन 1877 में कोहिनूर डायमंड विक्टोरिया को गिफ्ट में दिया गया। कोहिनूर का मतलब होता है, कोहिनूर का मतलब होता है माउंटेन ऑफ लाइट्स, यानी प्रकाश का पहाड़। तो यह दिल्ली दरबार, भव्य दिल्ली दरबार, जिसमें कोहिनूर हीरा भी विक्टोरिया ले गई। लेकिन बेटे इस अकाल की तरफ ध्यान नहीं दिया। जब आलोचना होने लगी तो 1878 में एक कमीशन बनाया गया, फेमाइन कमीशन। फेमाइन कमीशन यह बनाया गया और इसके अध्यक्ष पूछा गया है तो रिचर्ड स्ट्रेची। ये बेटे ध्यान रखिएगा, रिचर्ड स्ट्रेची, यानी 1878 में अकाल आयोग का गठन किया गया था। अकाल आयोग का गठन किया गया था जिसके अध्यक्ष रिचर्ड स्ट्रेची थे। और इस अकाल आयोग ने जो प्रभावित लोग थे उनकी मदद के लिए तमाम सिफारिश किया था। तत्काल सिफारिश के लिए इनको फूड मुहैया कराया, मेडिसिन वगैरह उपलब्ध कराया, क्योंकि पहले ड्राउट आया, फिर सूखा पड़ा, फिर फ्लड आ गया, देन फेमाइन आ गया। तो इससे निपटने के लिए कई सजेशन दिया था इसने। एक बात और यहां ध्यान रखिएगा, इस फेमाइन कमीशन ने यह सजेस्ट किया था कि प्रत्येक जिले में एक अकाल कोष बनाया जाए, एक फेमाइन कोड बनाया जाए, एक वार वेयर हाउस बनाया जाए, जहां पर अकाल से निपटने के लिए पूरी तैयारी किया जाए और अकाल ऐसा कोई फ्यूचर में न पड़े तो पड़े तो उससे कैसे निपटा जाए, यह सारा सुझाव दिया था इसने। 11 मिलियन स्टर्लिंग, 11 मिलियन स्टर्लिंग इस पे खर्च किया गया था बेटे। चलिए LORD LYTTON के बारे में और आगे बताते हैं। 1878 इस समय से लेकर 1880 तक बेटे सेकेंड अफगान वार लड़ा गया था। यह भी बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। द्वितीय अफगान युद्ध, द्वितीय अफगान युद्ध लड़ा गया था, जो कि बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आप जानते हैं फर्स्ट अफगान वॉर 1839 से 1842 के बीच में लड़ा गया था। फर्स्ट अफगान युद्ध में अंग्रेज बुरी तरह से हार गए थे। 1839 से 1842 के बीच में फर्स्ट अफगान युद्ध लड़ा गया था, जिसमें ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से उस समय गवर्नर जनरल Lord Auckland था। बड़ी बुरी तरह से हार गया था। जितने भी ब्रिटिश अधिकारी काबुल में थे वे सब मारे गए। बड़ी संख्या में सैनिक भी मारे गए। वह अपमानजनक था ब्रिटिश कंपनी के लिए बड़े। लेकिन आप देखिए 1878 से 1880 के बीच में सेकेंड अफगान युद्ध लड़ा गया था। इसका रीजन हम आपको बताते हैं। एक तो 1855 में पेशावर की संधि हुआ था। 1855 में पेशावर की संधि के द्वारा भारत और अफगानिस्तान के बीच संबंध को रिव्यू किया गया था। द ट्रीटी ऑफ पेशावर 1855 में by the treaty India Afghan relation was reviewed. Bharat Afghan relation को रिव्यू किया गया था। और बताते हैं आपको 1870 में, 1870 में रशिया का अफगानिस्तान पर दबाव बढ़ रहा था, लेकिन दूसरी तरफ दोस्त मोहम्मद का देहांत हो गया था। उसके पुत्र निकम्मे थे और वे निकम्मे आपस में उत्तराधिकार की लड़ाई लग-, लड़ने लगे। इस समय बेटे दोस्त मोहम्मद का बेटा शेर अली अफगानिस्तान का किंग था। शेर अली ना तो रशिया को अपने कंट्री में प्रेफरेंस दे रहा था और ना ही ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को, सॉरी ब्रिटिश गवर्नमेंट थी इस समय, तो ना तो रशिया को और ना ही ब्रिटिश गवर्नमेंट को अफगानिस्तान में कोई प्रेफरेंस नहीं दे रहा था। इवन रशिया का अफगानिस्तान पर प्रभाव बढ़ रहा था, लेकिन रशिया ने अपनी बाउंड्री 1873 में डिसाइड कर लिया था। मर्व नदी के उस तरफ रशिया का एरिया था, मर्व नदी के इस तरफ अफगानिस्तान का क्षेत्र था। इसके बावजूद भी रशिया अफगानिस्तान में अपना राजदूत रखना चाहता था, but British East India Company को बर्दाश्त नहीं था। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी भी रशी अफगानिस्तान पर दबाव बना रही थी, शेर अली पर दबाव बना रही थी कि ब्रिटिश गवर्नमेंट का एक प्रतिनिधि काबुल में रखा जाए। दोनों को मना कर दिया था।
इस वजह से अफगानिस्तान पर बढ़ता प्रभाव देखकर 1878 में LORD LYTTON ने भी अफगानिस्तान के किंग दोस्त मोहम्मद पर दबाव बनाया। दोस्त मोहम्मद ने ब्रिटिश कम, ब्रिटिश गवर्नमेंट का प्रतिनिधि रखने से मना कर दिया। इवन अपना एक प्रतिनिधि 1878 में LORD LYTTON ने अफगानिस्तान में भेजा। अफगानिस्तान के किंग ने या अफगानिस्तान में उसकी हत्या हो गई। इस बात से LORD LYTTON अफगानिस्तान पर युद्ध थोप दिया। तो बड़े ब्रिटिश गवर्नमेंट का प्रतिनिधि अफगानिस्तान की कैपिटल काबुल में मारा गया 1878 में। इस बात से अफगानिस्तान पर LORD LYTTON ने 1878 में युद्ध थोप दिया। शेर अली हार गया बेटे, शेर अली हार गया। हारने के बाद वह तुर्कमेनिस्तान भाग गया। शेर अली हार गया, तुर्कमेनिस्तान चला गया और उसके स्थान पर उसका बेटा याकूब खान अफगानिस्तान का किंग बना। याकूब खान से 1879 में LORD LYTTON ने गंडमक की संधि किया। गंडमक की संधि के द्वारा, गंडमक की संधि के द्वारा याकूब खान ने ब्रिटिश गवर्नमेंट का एक प्रतिनिधि अफगानिस्तान की कैपिटल काबुल में रखने को तैयार हो गया। अफगानिस्तान की कैपिटल काबुल में रखने को तैयार हो गया। लेकिन बेटे बाद में याकूब खान मारा गया। एक अन्य उत्तराधिकारी, दोस्त मोहम्मद का एक अन्य उत्तराधिकारी जिसका नाम था अब्दुल रहमान। अब्दुल रहमान ने याकूब खान को मार डाला और खुद अब्दुल रहमान अफगानिस्तान का किंग बन बैठा। लेकिन LORD LYTTON ने उस पर भी गंडमक संधि करने का दबाव बनाया। उसने गंडमक संधि अस्वीकार कर दिया। देन उसके बाद क्या हुआ कि 1880 में LORD LYTTON ने फिर से अफगानिस्तान पर हमला कर दिया और उस हमले में अब्दुल रहमान हार गया और अंत में 1880 में गंडमक संधि को फिर स्वीकार कर लिया। गंडमक संधि के द्वारा ब्रिटिश गवर्नमेंट अफगानिस्तान के आंतरिक मामले में हस्तक्षेप नहीं करेगी, लेकिन ब्रिटिश गवर्नमेंट का एक प्रतिनिधि काबुल में रखा जाएगा और रशिया के दबाव को अफगानिस्तान एक्सेप्ट न करे, रशिया के किसी प्रतिनिधि को अफगानिस्तान में न रखा जाए। ये तमाम शर्तें थीं गंडमक संधि के द्वारा। तो इस तरह से LORD LYTTON के शासनकाल में कुल मिला के अफगानिस्तान इसमें हार गया था बड़े। तो सेकेंड अफगान वॉर में British, British government defeated अफगानिस्तान। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बेटे अफगानिस्तान को हरा दिया था। लेकिन याद रखिएगा, अफगानिस्तान का किंग इस समय शेर अली था। शेर अली भाग गया था। शेर अली के बाद याकूब खान आया। याकूब खान ने गंडमक की संधि कर लिया था। याकूब खान ने गंडमक की संधि कर लिया था बेटे, ये बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट है। गंडमक की संधि किस कब किया था? 1879 में। तो याकूब खान ने गंडमक की संधि कर लिया, लेकिन बाद में याकूब खान यह भी मार भगाया गया। याकूब खान को भी मार भगाया और देन इसके बाद 1880 में अब्दुल रहमान आया था, यानी इसके बाद अब्दुल रहमान था बेटे। तो कुल मिला के यह कह सकते हैं कि अब्दुल रहमान ने गंडमक की संधि को स्वीकार कर लिया था। अफगानिस्तान में, जो कि आप जानते हैं फर्स्ट अफगान युद्ध में अंग्रेज हार गए थे, बुरी तरह से हार गए थे, लेकिन 1880 में LORD LYTTON ने अफगानिस्तान युद्ध को जीत लिया था। अफगानिस्तान के अंदर अपना हस्तक्षेप बढ़ा दिया, अफगानिस्तान में अपना प्रतिनिधि रखा था। तो LORD LYTTON के शासनकाल में सेकेंड अफगान वॉर बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट था बेटे। फर्स्ट अफगान युद्ध Lord Auckland ने 1839 से 42 के बीच में लड़ा गया। सेकेंड अफगान वॉर अगर आपसे पूछें तो 1878 से 1880 के बीच में लड़ा गया। आइए आगे की तरफ चलते हैं और LORD LYTTON के शासनकाल में कुछ अन्य कानून की चर्चा हम करते हैं बड़े, जो कि बेहद इंपॉर्टेंट है। कुछ अदर एक्ट्स LORD LYTTON के समय में हैं और वो एक्ट आपको जानना जरूरी है। आइए बेटे यहां ध्यान रखें, 1878 में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट बेहद इंपॉर्टेंट है। वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट यह बहुत ही इंपॉर्टेंट कानून है, तो इसको कई दफा पूछा गया है, इस पर आप ध्यान दीजिएगा। इस एक्ट के बारे में कई बार क्वेश्चन पुट अप किया गया बेटे। तो यहां आप देखिए वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के द्वारा LORD LYTTON ने भारतीय समाचार पत्रों पर प्रतिबंध लगा दिया। कारण यह था कि इस समय ब्रिटिश गवर्नमेंट के अगेंस्ट इंडियन की नेशनैलिटी जाग उठी थी।
इंडियंस में एग्रेशन पॉलिसी एडॉप्ट करना स्टार्ट किया था। LORD LYTTON की नीतियों के अगेंस्ट में इंडियन काफी क्रुद्ध थे, इसलिए समाचार पत्रों में लेख लिख लिख कर ब्रिटिश गवर्नमेंट LORD LYTTON को बदनाम कर रहे थे। LORD LYTTON ने नेशनल फीलिंग को दबाने के लिए, राष्ट्रीयता की भावना को दबाने के लिए इंडियन प्रेस एक्ट लाया, जिसका नाम दिया वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट। इसको आप यूँ कह सकते हैं भारतीय समाचार पत्र अधिनियम। बेटा इस प्र, इस पत्र अधिनियम के द्वारा इंडियन न्यूज़पेपर को बैन कर दिया। कहा गया कि कोई भी समाचार पत्र रीजनल या लोकल लैंग्वेज में पब्लिश नहीं करेगा। यदि किसी समाचार पत्र ने स्थानीय भाषा में या क्षेत्रीय भाषा में समाचार पत्र प्रकाशित करेगा तो उस कारखाने को, उसके समाचार पत्र को, प्रकाशक को कैद कर लिया जाएगा, कारखाने को लॉक कर दिया जाएगा और उस पर प्रतिबंध लगा दिया जाएगा। बेटा एक बात और है, और यह कहा गया कि सभी समाचार पत्र केवल इंग्लिश भाषा में प्रकाशित किए जाएँ। All the newspaper should be published only in English language, no local language, no regional language. और यह कहा गया कि सभी समाचार पत्र में ऐसा कोई खबर न प्रकाशित करें जिससे लोग ब्रिटिश गवर्नमेंट के अगेंस्ट आक्रामक हो जाएँ, एग्रेसिव हो जाएँ। तो कुल मिला के मकसद यही था, क्रांतिकारी गतिविधियों को दबाना। आपसे पूछा जाए तो आप यही लगाएँगे इसमें, आप यही इस पे लिखेंगे बेटे, it was against, it was against Indian newspapers, भारतीय समाचार पत्रों के खिलाफ था, भारतीय समाचार पत्रों के खिलाफ था बेटे। ऐसा एक्ट भारतीय समाचार पत्र के अगेंस्ट में लाया गया था। और डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट यानी डीएम को, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को एक्स्ट्रा पावर दे दिया, एक्स्ट्रा पावर दे दिया कि ऐसे समाचार पत्रों के अगेंस्ट में सख्त एक्शन ले। कैसे समाचार पत्रों के अगेंस्ट? जो आक्रामक न्यूज छापें, जो एग्रेसिव न्यूज छापें। तो बड़े डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को स्पेशल पावर दे दिया, एक्स्ट्रा पावर दे दिया। इस कानून को जानते हैं गेज्ड एक्ट भी कहा गया है।
यानी जैसे किसी का मुंह जबरदस्ती बंद कर दो ना, ऐसे इसको गेज्ड एक्ट कहा गया है, यानी मुंह में कपड़ा ठुस देने वाला कानून कहा गया है, मुख में कपड़े ठुसने वाला कानून कहा गया। तो LORD LYTTON इस एक्ट को ले आकर के यह सिद्ध करने की कोशिश किया कि इंडिया में समाचार पत्रों को दबा दो तो इंडिया में आप शासन चला सकते हो, यदि ऐसा नहीं कर पाए तो इंडिया के शासन को चलाना असंभव है। तो LORD LYTTON के द्वारा यह एक्ट लाया गया था बेटे। चलिए एक एक्ट के बारे में और बताते हैं। 1878, कहीं कहीं 1879 भी दिया है, 1878 ज्यादा ठीक है बेटे। इस एक्ट का नाम है आर्म्स एक्ट, यानी हथियार कानून। यह आप पढ़े होंगे, LORD LYTTON ले लाया था आर्म्स एक्ट यानी हथियार कानून। बेटे इस एक्ट के द्वारा इंडियंस को ना तो हथियार बेचने की परमिशन थी, ना हथियार रखने की परमिशन थी। यदि किसी इंडियन के पास बिना लाइसेंस के हथियार पाया गया तो उसे अरेस्ट कर लिया जाता था, उसे कैद कर लिया जाता था और उसको बेल भी नहीं मिलता था। यह एक्ट इस समय लाया गया LORD LYTTON के समय में। आज भी यह एक्ट इंडिया में है बेटे। तो आर्म्स एक्ट के द्वारा Indians couldn't carry arms and weapons without license. Indian couldn't sell arms and weapons without license. If any Indians find out having arms and weapons without license, action taken against him, he was imprisoned by British government. तो बड़े सख्त एक्शन लिया जाता था, स्ट्रिक्ट एक्शंस लिया जाता था। तो इस तरह से क्रांति को दबाने का यह एक और एक्ट था, without licence, without licence Indians couldn't carry arms and weapons. Indians couldn't, could not carry arms and weapons. भारतीय हथियार नहीं लेके चल सकते थे और न ही रख सकते थे। तो यह arms act, vernacular press act Lord Lytton का प्रोडक्ट था बेटे। तो आई थिंक आपको ये पॉइंट समझ में आ रहे होंगे। LORD LYTTON इंडियन के अगेंस्ट बड़ा काम किया था। <clears throat> यह कंजर्वेटिव पार्टी के गवर्नमेंट, डिजरेली गवर्नमेंट का प्रोडक्ट था बेटे। डिजरेली गवर्नमेंट जैसे ही इंग्लैंड में सत्ता में आई, LORD LYTTON को भेजा गया, कंजर्वेटिव पार्टी का था। और इसकी कंजर्वेटिव पॉलिटिक्स आप जानते बड़ी सख्त होती बेटे।
कंजर्वेटिव पॉलिटिक्स बहुत सख्त होती थी, जबकि लिबरल पॉलिटिक्स थोड़ा सा लिबरल होती थी। तो आई थिंक आपको समझ में आ रहा होगा बेटे। आर्म्स एक्ट 1878 में, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट 1878 में, लेकिन कहीं कहीं 1879 दिया है तो year doesn't matter, arms act 1878 में लगाइए और वर्नाकुलर प्रेस एक्ट भी 1878 में लगाइए, कोई वो नहीं बेटे, सही है दोनों। अब देखिए LORD LYTTON के शासनकाल में एक खास बात हम आपको बताते हैं। 1879 में LORD LYTTON ने कवनेटेड पोस्ट, आप जानते हैं ना, कवनेटेड पोस्ट यानी ICS exams, Indian civil services examination को या इंडियन सिविल सर्विसेज एग्जाम को या पोस्ट को कवनेटेड पोस्ट कहते हैं। आईसीएस परीक्षा इंग्लैंड में होती थी, मैक्सिमम एज 21 थी। इंडियन की मैक्सिमम एज 21 से कम करके 19 कर दिया था LORD LYTTON ने। ध्यान दीजिएगा, इसने देखा कि अगर कोई इंडियन डीएम कलेक्टर किसी डिस्ट्रिक्ट का डीएम कलेक्टर होता था तो इंडियन क्रांतिकारियों पर गोलियाँ नहीं चलवाता था, और यदि कोई अंग्रेज डीएम कलेक्टर होता था तो वह बिना कारण के इंडियन पर गोलियाँ चलवा देता था। LORD LYTTON ने सोचा कि अगर इंडियन की मैक्सिमम एज 21 से कम करके 19 कर दिया जाए, कहीं कहीं 18 दिया है लेकिन 19 कर दिया जाए, तो कम एज में इंडियन इंग्लैंड में जाकर आईसीएस परीक्षा नहीं दे पाएगा, क्वालिफाई नहीं हो पाएगा, तो इंडिया में कवेनेटेड पोस्ट अंग्रेजों के लिए रिजर्व हो जाएगा। तो इस तरह से LORD LYTTON ने क्या किया, 1879 की बात है, आईसीएस परीक्षा में भारतीयों की उम्र 21 से घटाकर 19 कर दिया। मैक्सिमम एज 21 साल थी, कम करके 19 कर दिया। इतनी कम उम्र में इंग्लैंड में जाकर आईसीएस परीक्षा में बैठना असंभव था, और LORD LYTTON चाहता भी था इंडियन आईसीएस ना बने, केवल अंग्रेज यानी यूरोपियन आईसीएस बने। तो बेटे यहाँ पर ये पॉइंट भी बेहद इंपॉर्टेंट है। कई दफा ये प्रश्न पूछा गया है कि किस वाइसराय ने भारतीयों की कवनेटेड पोस्ट में उम्र घटा दिया है। तो LORD LYTTON बहुत बदनाम था इस मामले में, इंडियन के अगेंस्ट काम करता था। तो आइए देखते हैं LORD LYTTON के बारे में यह भी पॉइंट, और एक पॉइंट और इसके बारे में आपको बताएँगे, वह भी बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो बेटे एक तो ये है Indians age in ICS reduced from 21 to 19। तो भारतीयों की आईसीएस में उम्र 21 से घटा करके 19 LORD LYTTON ने किया था। दूसरा पॉइंट एक और आपको बता देते हैं, इसी समय में स्टैट्यूटरी सिविल सर्विसेज यह LORD LYTTON लाया था। स्टैट्यूटरी सिविल सर्विसेज भारत के प्रांतों में एक स्टेट लेवल की सर्विसेज को LORD LYTTON इंट्रोड्यूस करना चाहता था। वह चाहता था कि जो इंडियन ब्रिटिश गवर्नमेंट के प्रति लॉयल हैं उनको स्टेट, जैसे आज स्टेट PCS नहीं होता है, state statutory civil services resolution यही लाया था बेटे। मकसद इसका यही था कि भारत के जिन राज्यों में भारतीय अंग्रेजों के प्रति लॉयल हैं उनको इस सर्विस के द्वारा अपॉइंट किया जाए, बाद में उनको कवनेटेड पोस्ट के इक्वल कर दिया जाए। लेकिन इसकी आलोचना किया गया, बाद में स्टैट्यूटरी सिविल सर्विसेज को हटा लिया गया था। तो इस तरह LORD LYTTON इंडिया में बड़ा बदनाम काम किया। LORD LYTTON 1880 में वापस चला गया और बेटे LORD LYTTON के स्थान पर नेक्स्ट वाइसरॉय जो आया वह लॉर्ड रिपन है। तो आइए हम आपको नेक्स्ट लॉर्ड रिपन के बारे में बताते हैं। और यह 1880 से 1883 तक वाइसरॉय रहा। इंग्लैंड में जैसे ही लिबरल पार्टी की गवर्नमेंट सत्ता में आई 1880 में, तो कंजर्वेटिव पार्टी के LORD LYTTON को वापस इंग्लैंड बुला लिया। उसके स्थान पर लिबरल कैंडिडेट लॉर्ड रिपन को इंडिया में भेजा गया। और बेटे इसकी पॉलिसी बेहद उदार थी, बेहद लिबरल पॉलिसी थी। पहली बात तो जैसे ही इंडिया में आया इसने बेहद उदार नीति को एडॉप्ट किया था और इसने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को रिपील कर दिया था, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को हटा दिया था। और LORD LYTTON ने आईसीएस परीक्षा में इंडियन की उम्र फिर से बढ़ाकर 21 साल कर दिया। और लॉर्ड रिपन ने यह भी सजेस्ट किया कि आईसीएस परीक्षा इंग्लैंड के पैटर्न पर इंडिया में भी कराई जाए। तो अगर आपसे यह प्रश्न पुटअप किया जाए कि किसने आईसीएस परीक्षा का भारतीयकरण किया, तो लॉर्ड रिपन ने किया था बड़े।
बेहद इंपॉर्टेंट गवर्नर जनरल था लॉर्ड रिपन। इसने आईसीएस परीक्षा का भारतीयकरण किया। इंग्लैंड के पैटर्न पर आईसीएस परीक्षा इंडिया में कराने की सिफारिश किया। हालांकि इंडिया में आईसीएस परीक्षा 1922 में हो पाया था। 1922 में भारत में आईसीएस परीक्षा पहली बार संपन्न हो पाई थी। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के सीनेट हॉल में फर्स्ट टाइम आईसीएस परीक्षा इंडिया में संपन्न कराया गया था। 1926 में आपको बताएं, 1926 में UPSC का गठन किया गया था, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन का, जो कि इंडिया में आईसीएस परीक्षा को कंडक्ट कराएगी। वैसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के द्वारा 1935 में UPSC के अलावा स्टेट कमीशन के गठन के प्रावधान किए गए थे। तो यानी कुल मिला के 1922 में आईसीएस परीक्षा इंडिया में पहली बार इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के सीनेट हॉल में कंडक्ट कराया गया था। लेकिन आपको याद रखना होगा कि लॉर्ड रिपन ने ही सिफारिश किया था कि आईसीएस परीक्षा इंग्लैंड के पैटर्न पर इंडिया में भी कराया जाए, लेकिन इसको कराने में 1922 तक का समय लग गया बेटे। तो अगर यह प्रश्न पूछें कि किसने आईसीएस का भारतीयकरण किया, तो लॉर्ड रिपन ने किया था। तो लॉर्ड रिपन के बारे में आप देखिए, एक तो यहां पर आपको बताएं 1881 में फर्स्ट फैक्ट्री कानून आया था, फर्स्ट फैक्ट्री एक्ट। और फर्स्ट फैक्ट्री एक्ट मेनली जानते हैं फैक्ट्रियों में काम के घंटे को लेकर था, काम के आवर्स को लेकर था। अब देखिए किसी किसी मजदूर से चौदह चौदह घंटे तक काम लिया जाता था। बाल मजदूरी क्लाइमेक्स पर थी, बंधुआ मजदूरी भी अपने चरम सीमा पर था, अनपेड फोर्स्ड लेबरर क्लाइमेक्स पर था। यह first factory act Lord Ripon के काल में इसलिए आया क्योंकि वह लिबरल पार्टी का था। लिबरल पार्टी का मकसद होता था कि वह मजदूरों का खास ध्यान रखती थी। दूसरी बात बढ़े, 1891 में सेकेंड फैक्ट्री एक्ट आया था। 1891 में, यानी 10 साल बाद सेकेंड फैक्ट्री एक्ट 1891 में लॉर्ड लैंसडॉन के समय में आया था। हालांकि 1881 के इस फैक्ट्री एक्ट के द्वारा काम के समय को फिक्स करने यानी 8 से 9 घंटे काम करने के लिए कहा गया। बाल मजदूरी पर फोकस किया कि बाल मजदूरी अवॉइड किया जाए। लेकिन यह फैक्ट्री एक्ट ऐसे फैक्ट्रियों पर लागू होता था जिसमें वर्कर की संख्या लगभग 100 थी बेटे, यानी 100 वर्कर्स पर ही इस कानून को इंप्लीमेंट किया गया था। तो मेन मकसद इसका यही था, वर्क आवर फिक्स करें, वर्क आवर फिक्स्ड यानी कार्य के घंटे को फिक्स किया जाए। दूसरी बात इसमें child labour child labour remove किया जाए फैक्ट्रियों से बाल मजदूरी। तो कार्य के घंटे निश्चित किया गया, कार्य के घंटे को निश्चित किया गया और बाल मजदूरी को हटाने की सिफारिश किया था। तो बड़े ध्यान रखिएगा, first factory act Lord Ripon के समय में आया था। इस फैक्ट्री एक्ट के द्वारा काम के घंटे फिक्स करने और चाइल्ड लेबर पर प्रतिबंध लगाने, लेकिन दूसरा फैक्ट्री एक्ट 1891 में आया था। सेकेंड फैक्ट्री एक्ट 1891 में आया था और इस फैक्ट्री एक्ट जब आया था बड़े, उस समय लॉर्ड लैंसडॉन था। इसके बारे में हम आपको फिर बताएँगे, लॉर्ड लैंसडॉन के समय में आया था। चलिए एक पॉइंट और लॉर्ड रिपन के बारे में बताते हैं। एक और पॉइंट लॉर्ड रिपन के बारे में आप देखें, 1881 में भारत की प्रथम सफल जनगणना लॉर्ड रिपन के समय में हुआ था। वैसे तो हमने आपको बताया था कि Lord Mayo के शासनकाल में, Lord Mayo के शासनकाल में पहली असफल जनगणना हुई थी। तो बड़े यह सफल थी, first successful census of India Lord Ripon के समय में भारत की प्रथम सफल जनगणना, भारत की प्रथम सफल जनगणना। तो लॉर्ड रिपन पूछिएगा, यही पूछा जाता है सफल असफल। तो 1871 में असफल थी मेयो के समय में, यह वाली सक्सेस थी। तो बड़े आइए आगे की तरफ आपको लिए चलते हैं। 1881 1882 में सबसे फेमस पॉइंट ये है कि Lord Ripon removed vernacular press act, इस कानून को हटा दिया था, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को हटा दिया था। तो आप जानते हैं वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के द्वारा भारतीय समाचार पत्रों पर बैन लगा दिया गया। इस एक्ट को रिपन ने हटा दिया और रिपन ने आईसीएस में इंडियंस की एज को बढ़ा दिया था, इंडियंस की एज को 19 से बढ़ा करके 21 कर दिया था। तो बेटे इस तरह से लॉर्ड रिपन ने आईसीएस परीक्षा का भारतीयकरण भी किया था, जो कि आपको हम बता चुके हैं। लेकिन लॉर्ड रिपन के शासनकाल की कुछ प्रमुख बातें जो हम आपको बता रहे हैं वो आप सुने ध्यान से। अठारह सौ बयासी की बात है, 1882 की बात है बेटे, 1882 की बात है। इस समय लॉर्ड रिपन ने इसने decentralised local self government of India, ये बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट है। लॉर्ड रिपन ने स्थानीय स्वशासन का विकेंद्रीकरण किया था। लॉर्ड रिपन ने स्थानीय स्वशासन का विकेंद्रीकरण किया था। मतलब आज का जो नगर पालिका है, नगर निगम है, स्थानीय चुनाव है, स्थानीय निकाय हैं, पहली बार इसने उनका विकेंद्रीकरण किया था। एक्चुअली लॉर्ड रिपन चाहता था कि इंडियन को स्थानीय लेवल पर पावर शेयर किया जाए और स्थानीय लेवल, लोकल लेवल के टैक्सेस कलेक्ट करने के अधिकार दिए जाएं। लॉर्ड रिपन पहली बार इस आइडियोलॉजीज को लाया था, जिसके द्वारा लॉर्ड रिपन ने इंडियंस को कहा कि लोकल लेवल पर वे खुद चुनाव लड़ें और चुनाव लड़ने के बाद वह अपनी एक स्थायी सरकार बनाएं और उस लेवल के टैक्सेस कलेक्ट करें और उससे उसका खर्च चलाएं। तो याद रखिएगा, father of local self government Ripon को इसीलिए कहा जाता है, इसीलिए कहा गया है called as the father of local self government, father of local self government, स्थानीय स्वशासन का जनक कहा गया है। यह भी बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट है। लॉर्ड रिपन से पहले फाइनेंस का विकेंद्रीकरण की बात Lord Mayo ने सोचा था ना, वित्त का विकेंद्रीकरण करने की बात Lord Mayo ने सोचा था। लेकिन इत्तेफाक की बात देखिए कि 1872 में Lord Mayo की हत्या अंडमान निकोबार में हो गया था, इसलिए Lord Mayo वित्तीय विकेंद्रीकरण, फाइनेंशियल डिसेंट्रलाइजेशन नहीं कर पाया। Lord Mayo के वित्तीय विकेंद्रीकरण का कार्य LORD LYTTON ने किया था। बेटे हम इस पॉइंट को छोड़ दिए हैं, बता नहीं पाए थे, यहां हम चर्चा कर दे रहे हैं, उसको आप लिख भी सकते हैं कि LORD LYTTON ने अपने शासनकाल में वित्तीय विकेंद्रीकरण किया था।
LORD LYTTON ने अपने टाइम पीरियड में फाइनेंशियल डिसेंट्रलाइजेशन किया था, यानी कुछ स्थानीय लेवल पर वित्त का विकेंद्रीकरण किया था। LORD LYTTON ने ही इंपोर्ट टैक्स हटा दिया था, अर्थात ब्रिटेन से आने वाली जितने भी कमोडिटीज थे, जितनी भी वस्तुएँ थीं, उन पर से इंपोर्ट टैक्स हटा दिया था। ध्यान रखिएगा, इंपोर्ट टैक्स हटाने का मतलब आप समझ सकते हैं कि इंग्लैंड से जो सामान इंडिया में आएगा उस पे इंपोर्ट टैक्स नहीं लगेगा, आयातित शुल्क नहीं लगेगा, तो स्वाभाविक है वह वस्तु सस्ती होगी और इंग्लैंड की बनी वस्तुएँ इंडिया में सस्ती बिकेंगी, जबकि इंडिया में बनी वस्तुएँ महँगी बिकती थीं क्योंकि उन पे टैक्स लगाया जाता था। और जबकि बेटे देखिए LORD LYTTON ने एक काम और किया था, कॉटन पर लगने वाला एक्सपोर्ट टैक्स हटा दिया था। इंडिया से जो कॉटन इंग्लैंड भेजा जाता था उस पर एक्सपोर्ट टैक्स नहीं लगता था, और जबकि इंडिया में कोई कॉटन परचेज करे तो सेम रेट में इंग्लैंड में मिलता था, इंडिया में सेम सेम रेट में मिलता था। तो LORD LYTTON के समय में 29 गुड्स पर, बेटे लिख लो, LORD LYTTON के समय में 29 गुड्स पर, 29 वस्तुओं पर से इंपोर्ट टैक्स हटा दिया था। ये हमने छोड़ दिया था, तो इसको कहते हैं वित्तीय विकेंद्रीकरण, फाइनेंशियल डिसेंट्रलाइजेशन, जिसको Lord Mayo ने स्टार्ट किया था। LORD LYTTON के शासनकाल में इंपोर्ट टैक्स हटा दिया, अर्थात इंग्लैंड से आने वाली सभी वस्तुओं पर कोई टैक्स नहीं लगेगा, जिससे इंग्लैंड से इंपोर्टेड 29 गुड्स इंडिया में बहुत सस्ता बिकता था। तो that is called financial decentralisation. आप ध्यान रखिएगा, LORD LYTTON के ही शासनकाल में भारत के अर्थव्यवस्था का जम के शोषण हुआ था, जिसके बाद आप आगे देखेंगे कि दादा भाई नौरोजी ने एक किताब लिखा है, poverty and un British rule in India. Poverty and un British rule in India में ड्रेनेज थ्योरी ऑफ वेल्थ का सिद्धांत दादा भाई नौरोजी ने दिया था, और दादा भाई नौरोजी ने ब्रिटिश गवर्नमेंट की बड़ी कड़ी आलोचना किया था कि किस तरह इंडियन वेल्थ का इंग्लैंड की तरफ ड्रेनेज किया जा रहा है। तो ये बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट है। लॉर्ड रिपन को लोकल सेल्फ गवर्नमेंट कहा का जनक कहा जाता है, लेकिन LORD LYTTON को फाइनेंशियल डिसेंट्रलाइजेशन का जनक नहीं कहा जाएगा। LORD LYTTON को फाइनेंशियल डिसेंट्रलाइजेशन का जनक नहीं कहा जाएगा, बट याद रखिएगा LORD LYTTON ने फाइनेंशियल डिसेंट्रलाइजेशन को किया था, जिसको Lord Mayo ने स्टार्ट किया था। बेटे यहाँ ये बात ध्यान रखिएगा, वित्तीय विकेंद्रीकरण भी इसमें आएगा। स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है, लेकिन वित्तीय विकेंद्रीकरण का जनक नहीं कहा जाएगा, क्योंकि फाइनेंशियल डिसेंट्रलाइजेशन भी यहाँ पर हो गया है। फाइनेंशियल डिसेंट्रलाइजेशन भी हुआ है, वित्तीय विकेंद्रीकरण भी हुआ है। यानी स्थानीय लेवल पर जो taxes collect local self government करेंगे उसका, उसको दे दिया गया था। चलिए एक पॉइंट की तरफ और लिए चलते हैं। लॉर्ड रिपन के शासनकाल का एक और बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने जा रहे हैं बेटे, याद रखें 1882 में हंटर कमीशन आया था। हंटर कमीशन शिक्षा में सुधार की सिफारिश किया था। आइए देखते हैं हंटर कमीशन का अध्यक्ष कौन था। हंटर कमीशन किस स्टैंडर्ड की शिक्षा की सिफारिश किया था? तो हंटर कमीशन 1882 में, एक हंटर कमीशन 1919 में भी था, लेकिन वह जलियांवाले बाग हत्याकांड के बारे में जांच किया था। यह हंटर कमीशन 1882 में था। लॉर्ड रिपन के समय में शिक्षा में सुधार की सिफारिश किया था 1882 में हंटर कमीशन, हंटर आयोग। अब आपसे पूछें इसका अध्यक्ष कौन था, तो विलियम विल्सन हंटर, या आप कह सकते हैं <clears throat> डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर। बेटे हंटर कमीशन का अध्यक्ष डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर था और यह वाइसरॉय की काउंसिल का एक सदस्य था, वाइसरॉय की परिषद का एक सदस्य था। दरअसल इसने सिफारिश किस बात की किया था? <clears throat> स्थानीय शिक्षा अर्थात प्राइमरी शिक्षा फोकस्ड अगर आपसे पूछा जाए तो इसके द्वारा प्राइमरी शिक्षा, प्राइमरी एजुकेशन को फोकस किया था, क्योंकि इससे पहले वुड्स डिस्पैच आया था 1854 में, जिसमें प्राइमरी शिक्षा पर बल नहीं दिया था बल्कि जिला लेवल की शिक्षा पर बल दिया था, प्रोविंशियल एजुकेशन पर बल दिया था। सबसे ज्यादा बल दिया था प्रेसिडेंसी एजुकेशन पर, यानी विश्वविद्यालय शिक्षा पर। कौन सा? हंटर कमीशन के द्वारा। लेकिन बेटे इसने प्राइमरी शिक्षा पर बल दिया था और इसके अलावा इसने एक सलाह दिया था कि प्राइमरी शिक्षा को स्थानीय भाषा में ही फोकस किया जाए, वर्नाकुलर लैंग्वेज में ही फोकस किया जाए। और यह भी कहा गया कि जिला लेवल पर शिक्षा का एक डिपार्टमेंट बनाया जाए, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर एजुकेशन डिपार्टमेंट बनाया जाए। इससे पहले प्रोविंशियल लेवल पर एजुकेशन डिपार्टमेंट था, जिला स्तर पर शिक्षा विभाग का गठन किया जाए। और बेटे इससे पहले कभी भी महिला शिक्षा पर फोकस नहीं किया गया था। पहली बार हंटर रिपोर्ट में या हंटर कमीशन 1882 में महिला शिक्षा पर भी बल दिया गया था। तो ये एक बात और लिख सकते हैं, वुमेन एजुकेशन को भी फोकस किया था, विमेन एजुकेशन, महिला शिक्षा पर भी बल दिया था। मेन अगर आपसे पूछा जाए तो केवल प्राइमरी शिक्षा पर, और अगर आपसे दूसरा एक पॉइंट पूछा जाए तो लिटरेरी, लिटरेरी और वोकल एजुकेशन पर एक और पॉइंट आप लिख लीजिए, ये तीसरा लिटरेरी एंड वोकल, वोकेशनल कह सकते हैं, वोकेशनल एजुकेशन पर फोकस किया था। तो बड़े ये तीन बातें बड़ी इंपॉर्टेंट है इसमें। प्राइमरी शिक्षा पर बल दिया गया था, महिलाओं की शिक्षा के बारे में बल दिया गया था, और साहित्यिक शिक्षा प्लस वोकेशनल शिक्षा पर बल दिया गया था। यह तीन खास बात की सिफारिश किया था। लॉर्ड रिपन के शासनकाल में तीनों सिफारिश हुई थी और जिसको इंप्लीमेंट भी किया गया था। तो शिक्षा के बारे में बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट था। आइए आगे की तरफ चलते हैं और आपको बताते हैं 1883, 1883 में एल्बर्ट बेल, एल्बर्ट बेल इसके अध्यक्ष थे, इसके अध्यक्ष थे बेटे सीपी एल्बर्ट, सीपी एल्बर्ट। यह भी वाइसराय की, वाइसराय की परिषद का सदस्य सीपी एल्बर्ट था बेटे। लॉ से रिलेटेड नॉलेज था इसको। एल्बर्ट बेल रिपन के शासनकाल में अपॉइंट किया गया था। इंडिया में जुडिशियरी में इंडियन के साथ पार्शियलिटी किया जाता था। भारत में न्यायिक प्रणाली में इंडियन के साथ भेदभाव किया जाता था। सेम पोस्ट का इंडियन और यूरोपियन, जैसे सेशन जज, सेशन जज के पोस्ट पर अवध बिहारी को अपॉइंट किया गया था, लेकिन उनके पास वो पावर नहीं थी जो यूरोपियन सेशन जज के पास थी। तो लॉर्ड रिपन के समय में अवध बिहारी ने कहा कि भाई हम प्रमोशन नहीं लेंगे, क्योंकि हमें आप प्रमोट तो कर दिए, प्रमोट तो कर दिए, लेकिन उस प्रमोशन का फायदा क्या है, मेरे अधिकार क्षेत्र को तो बढ़ाया नहीं।
यानी ज्यूरिसडिक्शन को बढ़ाया नहीं, आपने प्रमोट कर दिया, यानी हमें यूरोपियन के मुकदमे सुनने का अधिकार ही नहीं है। और स्पेशली कौन से मुकदमे बेटे? क्रिमिनल, क्रिमिनल प्रोसीजर, यानी जो आपराधिक मामले थे उसमें यूरोपियन जज यूरोपियन की ही मुकदमे सुनता था, इंडियन का भी मुकदमा सुनता था। इंडियन जज केवल इंडियन का ही मुकदमा सुन सकता था। तो पीसी इल्बर्ट ने लॉर्ड रिपन के समय में सिफारिश किया कि इक्वल स्टेटस और इक्वल पोस्ट मिलने के बाद इंडियन जज यूरोपियन के इक्वल स्टेटस ले और यूरोपियन के मुकदमे भी सुने। तो ध्यान दीजिएगा, पीसी इल्बर्ट ने सिफारिश किया था कि इंडियन जजेस were given equal power, specially criminal procedure में बेटे, आपराधिक मामले में इंडियन को इक्वल स्टेटस इक्वल पावर नहीं दिया गया था। पहली बार इल्बर्ट बिल ने सिफारिश किया कि भारतीय न्यायाधीशों को यूरोपीय न्यायाधीशों के बराबर अधिकार मिल गया और इस इल्बर्ट बिल अमेंडमेंट को लागू कर दिया गया था। वैसे तो फर्स्ट मई से लागू हुआ है, फर्स्ट मई 1884 से लागू किया है, लेकिन अब बताइए लॉर्ड रिपन के समय में इसने सिफारिश किया इंडियन जजेस को इक्वल पावर मिले, इसके अगेंस्ट में बेटे लॉर्ड रिपन के अगेंस्ट में इंडिया में और इंग्लैंड में अंग्रेजों ने प्रोटेस्ट करना स्टार्ट कर दिया। लॉर्ड रिपन के अगेंस्ट में अठारह सौ तिरासी में व्हाइट रेवोल्यूशन हुआ था, पूछा गया है ये। यही बिल था जिसने सिफारिश किया तो रिपन इसको एक्सेप्ट कर लिया था और इसीलिए रिपन के अगेंस्ट में, रिपन के खिलाफ व्हाइट रेवोल्यूशन हुआ था, सफेद क्रांति। मिल्क प्रोडक्शन से नहीं होगा यहां पर, श्वेत क्रांति या श्वेत क्रांति लिखिए, सफेद क्रांति नहीं होगा, श्वेत क्रांति इसको कह सकते हैं। श्वेत क्रांति का मतलब गोरे लोगों का क्रांति रिपन के खिलाफ हुआ, क्योंकि रिपन के काल में इसने ये बात सिफारिश किया जिसको रिपन ने इंप्लीमेंट कर दिया, इसलिए रिपन का विरोध होने लगा, रिपन से इस्तीफे की मांग किया। अंत में लॉर्ड रिपन ने इस्तीफा 1883 में ही दे दिया था, लेकिन काम कर गया बेटे, रिपन अपना काम कर गया था, लेकिन इस्तीफा 1883 में दे दिया, काम करके गया। इंडियन के लिए बेस्ट वाइसराय था, रिपन द बेस्ट कहा गया है, इंडियन के लिए सबसे अच्छा वाइसराय।
तो अगर आपसे पूछा जाए कि इल्बर्ट बिल किसके लिए था, तो इंडियन जज को इक्वल पावर इक्वल स्टेटस दिया। अब इंडियन जज यूरोपियन का मुकदमा सुन सकते थे, यूरोपियन को पनिशमेंट दे सकते थे। तो इस तरह से रिपन इस विरोध के बाद 83 में इस्तीफा दे दिया। एक बात और बता देते हैं, लॉर्ड रिपन के समय में कलकत्ता उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश रॉबर्ट ग्राथ अपनी छुट्टियाँ बिताने लंदन चला गया था। रॉबर्ट ग्राथ कलकत्ता उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश छुट्टियाँ बिताने लंदन चला गया था। पोस्ट खाली था। उस स्टेटस का एक इंडियन जज रोमेश चंद्र मित्र को रिपन ने कलकत्ता मुख्य न्यायालय का एक्टिंग मुख्य न्यायाधीश बना दिया। तो यह बवाल हो गया बेटे। <clears throat> तो ये रोमेश चंद्र मित्र के लिए था बेटे, रोमेश चंद्र मित्र, इनको कैलकाटा हाई कोर्ट का एक्टिंग मुख्य न्यायाधीश बना दिया था, एक्टिंग चीफ जस्टिस अपॉइंट किया। क्योंकि किसके स्थान पर अपॉइंट किया? रॉबर्ट ग्राथ के स्थान पर बेटे। तो रॉबर्ट ग्राथ यह ब्रिटिश जज था, छुट्टियाँ बिताने लंदन चला गया था, पोस्ट खाली था। 1883 में लॉर्ड रिपन ने रोमेश चंद्र मित्र को कलकत्ता मुख्य न्यायालय का कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश बना दिया था। तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट था ये। तो इस तरह से बेटे लॉर्ड रिपन के शासनकाल में यह तमाम घटनाएँ हुई हैं जिसको हमने आपको बताया है। लॉर्ड रिपन बेस्ट वाइसरॉय था, इससे बढ़िया इंडियन के लिए कोई और वाइसरॉय नहीं था। तो बेटे ये पॉइंट आज हमने आपको बताए हैं। अब आप बताइए, आपको कोई डाउट्स हैं तो आप अवश्य पूछिए। कोई प्रॉब्लम्स है जिसमें ना समझ में आया हो तो आप पूछ सकते हैं। बाकी एमसीक्यू आज नहीं कराए हैं, किसी और क्लास में फिर एमसीक्यू लाएँगे। ओके, सभी लोगों का कमेंट आ रहा है। हमारे पास हैं Hiramani, Rajiv Kumar, Hunter commission Rowlatt Act के बाद आया था। बिल्कुल हंटर कमीशन रौलट एक्ट के बाद नहीं बेटे, जलियांवाले बाग हत्याकांड पर आया था। लेकिन यहाँ पर ये हंटर कमीशन अलग है। 1882 में यहाँ डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर था बेटे, याद रखिएगा, विलियम विल्सन हंटर वहाँ अलग है। सर चरण स्पर्श हो आपका। गौरव कुमार आशीर्वाद बेटे। How to with Puneet sir प्रणाम प्रणाम बेटे। कुलदीप जैन नमस्कार बेटे। Easy way to commerce all clear okay बेटे thank you sir. First जज कौन था कलकत्ता हाई कोर्ट का? कलकत्ता सुप्रीम कोर्ट का पूछा जाता है बेटे, हाई कोर्ट का तो नहीं पूछते क्योंकि तीन हाई कोर्ट थे। सुप्रीम कोर्ट का पहला चीफ जस्टिस अगर आपसे पूछा जाए कलकत्ता में 1773 में सुप्रीम कोर्ट का पहला मुख्य न्यायाधीश पूछा जाए तो एलिजाह इम्पे था। हाई कोर्ट का नहीं, हाई कोर्ट में तो तीन हाई कोर्ट बने थे 1862 में, कैलकाटा, बॉम्बे, मद्रास। सुप्रीम कोर्ट 1773 में स्थापित हुआ था। सुप्रीम कोर्ट का पहला मुख्य न्यायाधीश एलिजाह इम्पे था, ये पूछा जाता है। <clears throat> तो और कोई डाउट है आपको तो बताएं जल्दी से, फटाफट आप बताएं बेटे। तो इसको share भी किए हैं आपने खूब और इसको लाइक भी किए हैं, तो आप भी लाइक वाइक कर दीजिए बेटे थोड़ा सा। जो बेटे लाइक ना किए हों लाइक कर दो। और संजीव कुमार thank you बेटे। हाँ, सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश पूछा जाता है बेटे। 1773 में वारेन हेस्टिंग के शासनकाल में सुप्रीम कोर्ट बना था। सुप्रीम कोर्ट 1773 में बना था लॉर्ड वारेन हेस्टिंग के समय में। उसका फ्रेंड था बेटे, उसका फास्ट फ्रेंड था एलिजाह इम्पे, फर्स्ट मुख्य न्यायाधीश था। सेफ्टी वॉल्व थ्योरी क्या था? सेफ्टी वॉल्व थ्योरी क्या था? सेफ्टी वॉल्व वाला बता देते हैं बेटे, पागल वाइसराय तो खैर <laughs> आपने डिलीट ही मार दिया, लेकिन संजीव सेफ्टी वॉल्व तो कांग्रेस के लिए था, लाला लाजपत राय ने कहा था। कांग्रेस का गठन स्पेशली ब्रिटिश ब्रिटिश गवर्नमेंट की सेफ्टी के लिए बनाया गया था। कांग्रेस का मकसद क्या था जानते हैं? कांग्रेस का मेन उद्देश्य यही था कि कांग्रेस में अंग्रेज नेता भी होंगे, इंडियन नेता होंगे, अंग्रेज नेता इंडियन नेताओं के विचारों को जान जाएंगे और चुपके से पता कर लेंगे कि इंडियन नेताओं का अगला कदम क्या है, और ब्रिटिश गवर्नमेंट से जाके बता देंगे कि कल इंडियन नेता प्रयागराज में विद्रोह करने वाले हैं, विद्रोह होने से पहले दबा दिया जाएगा। इसको सेफ्टी वाल्व कहते हैं। अब देखिए प्रेशर कुकर में सेफ्टी वाल्व लगा होता है, प्रेशर कुकर में सेफ्टी वाल्व लगा होता है बेटे। सेफ्टी वाल्व का काम क्या होता है आप जानते भी हैं। अगर सीटी ना बजे तो प्रेशर कुकर ब्लास्ट हो सकता है, लेकिन बगल में उसमें सेफ्टी वाल्व लगा होता है और वह सेफ्टी वाल्व उस टेम्परेचर पर गल जाता है और फिर वहां से हवा निकलने लग जाती है या गैस निकलने लग जाती है, ब्लास्ट नहीं होता है। तो इंडिया उस समय एक प्रेशर कुकर की तरह था, कांग्रेस उसमें लगी सेफ्टी वाल्व थी, जहां से अंग्रेजों को लीक हो जाएगा, पता चल जाएगा कि इंडियन का अगला कदम क्या है, क्रांति होने से पहले ही दबा दिया जाएगा बेटे। तो यही था।
ठीक है, तो और कोई पॉइंट है तो बताएं, नहीं तो क्लास को यहीं वाइंड अप करते हैं बेटे। नेक्स्ट क्लास में फिर मुलाकात होगी और नेक्स्ट क्लास में हम आपको इसके आगे वाला पॉइंट बताएंगे बेटे। इसके आगे अब क्या है, लॉर्ड रिपन के बाद नेक्स्ट जो आया लॉर्ड डफरिन था। Easy way to commerce, sir Vallabh Bhai Patel को सरदार का टाइटल किसने दिया था? बारदोली की महिलाओं ने दिया था बेटे। बारदोली की महिलाओं ने सरदार पटेल को, वल्लभ भाई पटेल को सरदार की टाइटल दिया था। बाद में महात्मा गांधी ने इनको सरदार की टाइटल दिया था बेटे। <clears throat> फतवा ए आलमगीरी बुक का नाम है बेटे, फतवा ए आलमगीरी बुक का नाम है और इस बुक को लॉ की किताब है, वैसे बुक का नाम मतलब लॉ की किताब है, और यह आलमगीर यानी औरंगजेब के समय का है। फतवा, फतवा ए आलमगीरी कानून है, पूरा लॉ है, मुस्लिम लॉ। भक्ति मूवमेंट बताना असंभव है अभी तो यहाँ। भक्ति मूवमेंट ना छोटा टॉपिक थोड़ी ना है। भक्ति आंदोलन में नानक आएंगे, कबीर आएंगे, तुलसीदास आएंगे, रैदास आएंगे, है ना, तमाम संत आएंगे बेटे, तुकाराम आएंगे, तेनाली रमन हैं, तमाम भक्ति, रामकृष्ण परमहंस हैं, वो नहीं आएंगे, वल्लभाचार्य आएंगे, चैतन्य महाप्रभु आएंगे, और ऐसे ही बहुत सारे हैं बेटे, एक थोड़ी ना है भक्ति आंदोलन में, तमाम है। इसमें तो पंद्रह बीस संत हैं कम से कम, हिंदू संत, सूफी संत अलग हैं, भक्ति संत अलग हैं, हिंदी में पढ़ा होगा सारा ये। तो चलिए नेक्स्ट क्लास में हम आपको इसके आगे बताएंगे बेटे, अगली क्लास में हम आपको इससे आगे बताएंगे। और बताएं भाई, कोई क्वेश्चन है तो बताएं। महद सत्य, महड, महाड सत्याग्रह बेटे, महाद सत्याग्रह ठीक है, यह बंबई में चला था महाद सत्याग्रह, यह बी आर अंबेडकर ने 1927 में चलाया था महाड सत्याग्रह।
1927 में बॉम्बे में चलाया था, बी आर अंबेडकर ने चलाया था। यानी अनटचेबल क्लास को तालाब में पानी भरने के लिए परमिशन दिलवाया था, क्योंकि अनटचेबल लोगों को ना तो टैंक में पानी भरने दिया जाता था और ना ही कुएँ पर पानी भरने दिया जाता था, इसलिए उनके लिए महाड़ सत्याग्रह बी आर अंबेडकर ने 1927 में चलाया था, छुआछूत को खत्म करने के लिए, है ना। कभी-कभी किसी टॉपिक में डाउट होता है तो गूगल पे सर्च करने पर अलग-अलग आंसर आते हैं। बिल्कुल बेटे, इसीलिए तो जो पढ़ा रहे हैं उसको ध्यान दीजिएगा। Okay sir, good night. Rajiv मेरा बता दीजिए सर, बता तो दिया बेटे। महाड़ सत्याग्रह बी आर अंबेडकर ने 1927 में चलाया था, अनटचेबल के लिए था। तो मैं ये थोड़ा लैपटॉप पर झुक कर देख रहा हूँ, लैपटॉप हमारे पास है बेटे, इसी पर आपका कमेंट चल रहा है। मोबाइल पे भी कभी-कभी देख लेता हूँ, कभी-कभी आपका इसमें लैपटॉप पर भी देख लेता हूँ। अब अंबेडकर की इच्छा है, आप भी अपना सकते हैं, बौद्ध धर्म अपना सकते हैं बेटे। उन्होंने देखा कि हिंदू धर्म में रूढ़िवादी तत्व ज्यादा हैं, इसलिए उन्होंने बौद्ध धर्म स्वीकार कर लिया। रैयतवाड़ी मद्रास और बम्बई में था। मद्रास में थॉमस मुर ने चलाया और बॉम्बे में अलेक्जेंडर रीड्स ने चलाया था। नेक्स्ट क्लास कल होगी बेटे अंकज, कल कल तुम टुमारो। ग्रैंड ट्रंक रोड किस किस ने काम किया था? सबसे पहले अशोक ने बनवाया था प्राचीन काल में, पाटलिपुत्र से तक्षशिला के बीच में, और देन उसके बाद शेरशाह सूरी ने सड़क ए आजम के नाम से बनवाया था, और देन उसके बाद, अ, Lord Mayo ने भी ठीक ठाक ठीक करवाया था। Lord Mayo के अलावा Lord Auckland के समय में ठीक ठाक बनवाया गया था। तो कई सारे हैं प्राचीन काल में अशोक और मध्यकाल में शेरशाह। ठीक है अंकज, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, मिटा क्यों दिया आपने, सही था। तो ये सारी बातें बेटे, तो इसको लाइक कर दीजिए थोड़ा और दोस्तों में शेयर कर दिया करो जब पढ़ा पढ़े तो, जब आपको पढ़ा रहे हैं तो शेयर कर दिया करो बेटे, ठीक है। सब्सक्राइब भी कर लो, जो सब्सक्राइब ना किए हो सब्सक्राइब कर लो चैनल को। तो नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। हिजरी एरा क्या था, 622 में चला था, इस्लाम कैलेंडर को कहते हैं। तो महाड़ सत्याग्रह समझ गए संजीव, महाड़ सत्याग्रह महाराष्ट्र में चला था 1927 में, बी आर अंबेडकर ने चलाया था। तालाब में अनटचेबल को पानी भरने के लिए चला था। ओके बेटे, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you, good night.